वीरो ये बताइए क्या करा जाए? थोड़ा सा सब अच्छा मोमेंटम है, पर हम बार बार आके वही इंपॉर्टेंट जोन्स, वो बाईस पाँच सौ, बाईस छः सौ एग्रेसिव कॉल राइटर्स का जोन तो कई बार आपने मेंशन भी करा था, उसी के आसपास आके थम भी रहे हैं। और आज तो थोड़ा सा ग्लोबल समीकरण थोड़े से ज़्यादा कंड्यूसिव, ज़्यादा सपोर्टिव दिख नहीं रहा है। ऐसे में क्या लेवल्स वॉच आउट करा जाए, आज एक्सपायरी के दिन क्या अप्रोच रखा जाए Nifty का और लाइकवाइज Nifty Bank का?
हम्म। जी हाँ, पहले तो Ashish good morning, Neeraj ji good morning. कल की हमारी अप्रोच क्या थी पहले उसको सुनिएगा। कल हमें थ्रेशोल्ड पॉइंट को ट्रेड करना है। The moment you will cross two two four two one, बाईस चार सौ इक्कीस कटेगा तो आपको मिलेगा बाईस चार सौ सतहत्तर और पाँच सौ दस। कल का इंट्राडे हाई था after crossing four two one four seventy six point four five dot pivot points अगर आप देखें किसका। लेकिन दो दिन से टेंडेंसी क्या है कि Nifty आके सेकेंड हाफ में आई मीन बेस्ट Levels को छूने के बाद थोड़ा सा कोलैप्स होकर डीलों के आसपास क्लोज हो रहा है। ये दो दिन की टेंडेंसी है। इस मंथली कॉन्ट्रैक्ट में जब से हमने ट्रेड करना शुरू किया, शुक्रवार को हमें जब उस, अ, मॉर्निंग के हॉरर शो के बाद एक स्ट्रॉन्ग रिवर्सल मिला था आशीष, हम एक अप ट्रेंड में रहे हैं। हमने इस जोन में अभी तक ड्यूरिंग द डे बेस को टच नहीं किया है। थ्रेशोल्ड पॉइंट्स पर ट्रेड मिलते हैं, उसके बाद बाजार सिंक हो जाता है। मेरी अप्रोच आज की क्या रही है, देखिए आज एक दो नेगेटिव न्यूज़ फ्लो भी हैं, specially US futures, US market, और उसके बाद एक हो गया कोटक महिंद्रा बैंक। तो मैं थोड़ा सा अगर आप देखें कोशिश हूं अपने ट्रेड्स को आज पिक करने के लिए। डीआईएस की अड़तीस सौ दस करोड़ रुपए की बाइंग, एफआईएस की पैंतालीस सौ बारह करोड़ रुपए की सेलिंग, और अगर आप इंडेक्स फ्यूचर्स में उनको देखें तो आई मीन बाईस सौ सत्तावन करोड़ रुपए का कल अगर आप, अ, सेलिंग थी और तेरह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग टर्म कर लिए। और इसी के साथ उनके जो नेट शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट हैं वो करीब आज के दिन जब एक्सपायर होंगे ये कॉन्ट्रैक्ट या फिर रोल होंगे, एक लाख चौबीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट नेट शॉर्ट खड़े हैं उनके। मेरी अप्रोच Nifty पे क्या रहेगी, देखिए Nifty पे बाईस पाँच सौ, छः सौ, सात सौ पे अभी भी बहुत तहजीब से, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ वो तीन कॉल राइटर्स बैठे हैं। तो मतलब पाँच सौ, छः सौ ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग सप्लाई पॉइंट है। इवन बड़ा आउटस्टैंडिंग हुआ है, चार सौ पे भी खड़ा हुआ है। नीचे पुट राइटर आशीष कहीं पर अगर आप स्ट्रांगली विजिबल है, दैट्स आई थिंक टू टू थ्री डबल जीरो और करीब करीब टू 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 डबल जीरो का जोन है। आ, मैं कैसे ट्रेड को पिक करूंगा, देखिए बहुत दिनों से अभी हमने अपने कल और परसों में बेस को टेस्ट नहीं किया है, तो बेस का टेस्ट होना बहुत ज़रूरी था और ये एक्सपायरी डे के दिन होगा, ये लाजमी है जिस प्रकार का हमारा आज का माहौल है। पहला बेस है थ्री सिक्सटी वन थ्री वन एट, याद रखिएगा ये पुट राइटर्स का जोन है, लेकिन उसके नीचे जो बड़ा बेस है वो है टू सेवन नाइन टू टू नाइन। आज बाजार खुलेगा, थोड़ा सिंक होगा, डेफिनेटली होगा, और इन Levels पर नजर रखिए। ये ज़रूरी नहीं कि बाजार पहले बेस को होल्ड करे, चांसेस हैं वो एक बार पुट राइटर्स के कन्विक्शन को टेस्ट करने आ सकता है। तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ट्रेड्स को पिक कीजिएगा, बट मोर और लेस मेरे ख्याल से पहला बेस काम कर जाएगा।
हर ट्रेड को जो हम लोअर ट्रेजेक्टरी में पिक करेंगे आशीष, एज ऑफ नाउ उसको हमें एग्जिट करना है। प्लीज लेके आइएगा रेजिस्टेंस वन की प्लेट, और रेजिस्टेंस वन क्या है, उस जोन में प्रॉफिट्स को लेना है, दैट्स two two four four nine four eight six. इस जोन में अपने प्रॉफिट्स को कैश में कन्वर्ट करने की सोचिए, अच्छा रहेगा वो। नया लेग, नई तेजी, नई डायरेक्शन Nifty को तब मिलेगी जब हम 510 की ट्रेजेक्टरी के ऊपर सस्टेन कर जाएंगे, देन 591, 626 की ट्रेजेक्टरी खुल जाएगी। ऐसे मैं Approach करूंगा Nifty को। Nifty Bank दो दिन से उस गैप में जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं, अड़तालीस दो सौ, अड़तालीस तीन सौ, उस क्लस्टर को पार नहीं कर पा रहा है। कल एक्सपायरी के दिन अड़तालीस दो सौ के कॉल राइटर ने पूरे दिन इसको प्रेस करके रखा, उस ट्रेजेक्टरी को पार ही नहीं कर पाया। अभी भी अगर आप, अ, स्टैट्स को देखें आशीष, तो अड़तालीस दो सौ पे, अड़तालीस पाँच सौ पे, उसके बाद अड़तालीस के बाद उनचास हज़ार पे कॉल राइटर्स खड़े हुए हैं। नीचे अड़तालीस दो सौ पे पुट राइटिंग हुई थी, अड़तालीस हज़ार पे पुट राइटिंग हुई थी, सैंतालीस आठ सौ पे पुट राइटिंग हुई थी। लेकिन मैं आज वकालत इसी बात की करूंगा, considering I think Kotak Mahindra bank की जो न्यूज़ फ्लो है उसके मद्देनज़र थोड़ा सा Levels को देख के ट्रेड कीजिएगा। ऑल दो बेस वन रिवॉर्ड देने का एक अच्छा पोटेंशियल रखता है, बट जहन में रखिएगा फोर्टी सेवन नाइन टेन और ट्रिपल सेवन को, ये ज़्यादा एक अप्रोप्रिएट लेवल है लॉन्ग ट्रेड्स को पिक करने के लिए। और फिर कहूँगा, इस बात की वकालत फिर करूँगा कि एज ऑफ नाउ अगर आपको बेस वन का ट्रेड काम करता हुआ नजर आए, दो ढाई सौ पॉइंट, तीन सौ पॉइंट दे दे और चला जाए आर एस वन के क्लस्टर में, दैट्स forty eight two six six three seven nine, यहाँ पे अपने प्रॉफिट्स को कैश में कन्वर्ट करने की सोचिएगा। नया मूव Nifty Bank में अब तभी आएगा जब हम 533 के क्लस्टर के ऊपर सस्टेन कर जाएंगे। आशीष।
बहुत बढ़िया, ये है nifty, Nifty Bank का Approach. और Nifty Bank से याद आया, आज सबकी, आज दो चीजों पे रिटेल की खास तौर पे नजर है। पहला तो वो जो कल शाम को कोटक महिंद्रा बैंक पे गाज गिरी, शायद किसी लार्ज एंटिटी पर अब तक का आरबीआई का सबसे टफेस्ट डिसिप्लिनरी एक्शन कल हुआ है। आरबीआई ने कोटक के खिलाफ जो एक्शन लिया है उसमें ये जो कंपनी नए ग्राहक की ऑनबोर्डिंग करती थी, जोड़ती थी मोबाइल से ऑनलाइन बैंकिंग से, यानी कि ऑनलाइन और डिजिटल चैनल्स के थ्रू, उस ऑनबोर्डिंग पर रोक लगा दी है। Plus fresh issuance of credit cards पे भी रोक है। ये कह रहे हैं यानी कि रेगुलेटर की सीरियस डेफिशिएंसीज और नॉन कंप्लायंस ऑब्जर्व करी गई थी इसके IT systems में और रिपीट फेलियर्स हुए थे उसे एड्रेस करने के लिए। 2022-2023 में सेंट्रल बैंक के IT examination में ये सिग्निफिकेंट कंसर्न्स थ्रो अप करे थे, पर इन्होंने रेक्टिफाई नहीं करा। और ये एक्शन सिग्निफिकेंट इसीलिए है क्योंकि आज की डेट में डिजिटल चैनल सबसे प्राइमरी मींस हैं और कोटक के लिए तो सबसे ज्यादा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, कोटक के लिए इसका मैग्नीट्यूड बहुत तगड़ा है। पर्सनल लोन्स जो नए हैं 95 परसेंट ऑनलाइन, नए क्रेडिट कार्ड्स 99 परसेंट ऑनलाइन, नए business loans 79 percent digitally. In fact नए इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स 90 परसेंट बुक करे गए थे थ्रू डिजिटल और do it yourself channels. तो इसके लिए इसका मैग्नीट्यूड तगड़ा है। वैसे उदय कोटक सर पहले कुछ दिन पहले बोले थे टर्बुलेंस के लिए तैयार रही है, हमें लगा ग्लोबल टर्बुलेंस की बात कर रहे हैं, पता नहीं।
क्या मार्केट में अपनी बात कर रहे थे तो मतलब एट एट वन वन पे इम्पैक्ट आएगा बेसिकली।
पर कोटक महिंद्रा 811 जो उनकी ऑनबोर्डिंग थी उस पर इंपैक्ट आएगा। आ, कोटक महिंद्रा बैंक का स्टेटमेंट आया उसके बाद कि हम मेजर्स ले रहे हैं नई टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट करने के, अपने आईटी सिस्टम्स को स्ट्रेंथन करने के और स्विफ्टली रिजॉल्व करने के जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज हैं उसके। हाँ, आप सब कंसर्न होंगे तो ये बता दूं, जो जो करंट ग्राहक हैं उनकी सर्विसेज इंपैक्ट नहीं होंगी, पर दिक्कत में आया है काफी। तो कोटक महिंद्रा बैंक तो आज का सबसे प्रोमिनेंट स्टॉक हो गया है जो सबके नजर पे रहेगा। दूसरा, मैंने कहा था रिटेल की दो जगह नजर, दूसरी सबकी नजर वोडाफोन आइडिया पे है। कल मेरे पास माल आया, मैं छोड़ूं उससे पहले 9% कल गिर गया। <laughs> आज देखते हैं कैसा रहेगा। एफपीओ के जारी शेयर्स कल सबके अकाउंट में क्रेडिट हो चुके होंगे, सबको रिटेल को पूरा ही माल मिल गया है। आज वो एफपीओ शेयर्स अब आप ट्रेड कर सकेंगे, लिस्ट होने आएंगे।